इस्टार्ट नमस्कार दोस्तों आप सभी का श्वागत अभिनंदर है देवेंदर क्लासेस की यूटुब चनल में उम्मी देगे मस्त होंगे और स्वस्त होंगे टॉपिक है हमारा स्टाट्प ज़ीचे के जाला से जयादा सेयर करें और अंत तक वीडियो में बने रहें जैसे कि स्लेवस में उसी साबसी जय टॉपिक है बहुत सारी पंट्प आपको नई भी मिलेंगे किहिंगेंस में सारेत प्रश्णों को सारे बढ़नों को सबस्क्राइबlla ऊपको लिखते क्लास सब्सक्राइब की Ihr daStill the ले मेने द्धारवा पडाने के लुए ठीक है जादा ज्यादा श्यादा का अन्तरच बैग्यानिक थे नाम से सेंटर कहां पर सब्सक्रण कट lesson ये यह यह रखेज़ा है और ये एक इस番 का नाम है काली कट क्या नाम है काली कट पराना नाम था यहां वासको डिगाम आया था सबसे पहले इसी का नाया नाम क्या है इस समय कोजी कोड है इसी का नाया नाम क्या है कोजी कोड और इसे यूनेसको ने अभी 2023 में साहित का सहर गोसित किया है कौन सा सहर गोसित किया है साहित का सहर तो याद केरल भारत में सबसे ज़्यादा का लग आधा गारते मत हऊते ह 없이ол चाहत किख ज हां में और केख और केले का आधे क्यौ्ट आधे कर रहा bleeding के बनना की बहुरत कर रहा है न हाईस फ्रॉडेक्शन अनौतirona का वह यह भी कहाँ देल हो ता ठंड लग रही है, खागानों जरांगे, ठीके जरा ले, ठीके बज्या, तो विक्रम सारावाई सेंटर का है सकता है, केरल में सकता है, और केरल के जो पॉंट लखें मैंने, इसके लावगा थोरियम, परमाडू खने जो होता है, थोरियम के मालावड समंदरी चेतरों में पाय नहीं परदेश के उत्रकंड की राजधानी को राज़ार के संद आजार में 9 नवंबर को 13 जिलों को अलग किया गया था उत्तर प्रदेश से तो भारती ये प्रिट्रॉलियम संस्तान भी है जहां पर नुसरा हूर लिख लेना भारती ये वन अनुसंधन सुस्थान भी कहा इसकता है दहरादूर में इसकता है ठीक है और इंडियन मिलिटरी अकेडमी बारतिय सैन जे दोलत करना है यह 3 पॉण्ट प्रन नोट करना यह जो मैंने आपको बताएं से ठीक है आगे बात करते हैं वैसे लगूई माले का भी विस्तार उदर जाता है तो इन पॉइंट को नूट कर लेना अगला है सैयुक्त रास्ट से सैयुक्त रास्ट का सैच्छेक देखो एक एक सब्द पढ़ना आराम से कोई जल्दवाजी निकरनी है धैरे से पढ़िए प उसी में ऐसे प्रशन आएंगे कही ना कहीं से है ना तो पढ़ना बहुत पढ़ेगा बहुत चीज़ों को कवर करना पढ़ेगा मैटर ओफ जी एस जी एस के विसे में यदी में बात करूं तो है ना तो देखिए सैयुक्त रास्ट का सैच्छेक दूसरा सब्द बैग्यानि और तीसरा सब्द है सांस्कृतिक यह तीन सब्द है सैच्छेक बैग्यानिक और सांस्कृतिक कहने का मतलग है सिच्छा के उपर काम करता है यह संगठन बैग्यानिक चीजों के उपर भी काम करता है और सांस्कृतिक समिथन भी है यह सांस्कृतिक चीजों के उपर भी काम क होई थी फ्रांस की राजदानी पेरेस में इसका मुख्याल है कब हुई थी चार नवमर को और बढ़ से 1946 फ्रांस की राजदानी पेरेस में हैड ओप इस है भारत संयुक्त रास्ट में कब सामिल हुआ था 1945 में सामिल हो गया था एक गोष्णा पत्रपा हस्थाचर करने के बाद है ना संयुक्त रास्ट की इस्थापना 24 अक्टूबर 1945 होई थी उसी वर्स में भारत सामिल हो गया था कई बार प्रेश्ण पूचा जा चुका है नोट कर लेना आंगे बात करते हैं सार्क नाम सुनाई ह आठ दिसंबर 1985 को ही थी और इसका जो हेड ओपेस है काँ प्रेश्ण का राजदानी है नेपाल की नेपाल की राजदानी क्या है काट मांडू ठीक है यह पॉइंट रो नोट कर लेना भाई साब आठ दिसंबर 1985 को स्थापना होई कौनचे संगठन की सार्क की जैसे दच्छ सेस भी से बोलते हैं सार्क भी से बोलते हैं काठ वांडू मैं इसका है ठीक है अगला पंट है बारत का पहला इंजिनेरिंग कॉलेज बारत का पहला Engineering College की स्थापना रोड़की में हुई थी, जो के उत्तराखंड में है, रोड़की कहाँ पहाँ है, उत्तराखंड में, 1847 में इसकी स्थापना के गए थी, British सासनकाल में, आजकल इसे IIT College के नाम से जाना जाता है, कौनसा College है, IIT College है, ठीक है, नोट कर लिए, 1847, आगे बात करते हैं, 200 व्यापार संगठन, 200 स्वास्त संगठन और 200 स्रम संगठन, तीन संगठन है एकी लाइन में, एक कौनचा व्यापार वाला, दूसरा कौनचा है आपका, स्वास्त वाला, और तीसरा कौनचा है स्रम वाला, मतलब लेबर, English में क्या वोते हैं, लेबर, और इसे इंगलेश में क्या हो लेंगे आप जानते हैं एल्थ डिपार्टमेंट है जह अब यह आपका है ट्रेड वाला तो बिश्ट व्यापार संग्ठन स्वास्त स्रम संग्ठन का जो एड़ों के से को कुंसी जगह है जेनेवा में इसे लेंड के कुंसी जगह है स्रेके जेनेवा में तेनों से Do ॉ嫌द रखी एगा आगे बात करते हैं 1998 में अमरत्य संग को नोविल प्रस्कार दिया गया था बारत्य मूल के व्यक्ति थे पहले बारत्य मूल बैगति जिने को किसमियो प्रषकार मिला अम्रत सैन पहले वारतिय बैगती जिनको 1968 में नोवेल प्रिसकार से समयानेथ किया गया आगे बात करेंगे 1968 में अर्थ सास्त्र का नोबेल प्रुषकार स्वीडन के सेंट्रल बैंक कौन्सी रेस का है ये बैंक स्वीडन का स्वीडन के सेंट्रल बैंक के 308 स्थापना दिवसके अवसर पर शुरू किया था ये भी लिख लेना ये कई वार आपने पढ़ा होगा कि भाई जो नोबेल प्रु हुआ था 1901 में लेकिन economy की चेत्र में 1968 में शुरू हुआ था तो 68 में जब शुरू हुआ तो स्वीडन की Central Bank जैसे हमारी RBI यह भारत की ऐसे स्वीडन की Central Bank के 300 वे स्थापना दे बस के अवसर पर 1968 में अडशास्तर का Nobel शुरू किया गया था यह थोड़ी सी जानकार यह आपके लिए लोड कर लेना आगे बात करते हैं पहले भारती अब्यक्ती साहित के चेत्र में जिनको Nobel प्रोसकार मिला तो साहित के चेत्र में 1913 में नोबल पुरसकार रविन्ना टेगोर जी को मिला किसको मिला रविन्दर नाथ टेगोर जी को ठीक है पहले वारतिय ब्यक्ति जिनको फिजेक्स में नोबल पुरसकार मिला 1930 में मिला था इनका नामे सीवी रमन डॉक्टर सीवी रमन को मिला था ठीक है इनकी याद में विग्यान देवस 28 फरवरी को मनाते हैं आगे बात करते हैं पॉलेंड ये देश सुना होगा योरोप का देश है इसकी राज़दानी वर्षा विश्चुला नदीवे आती है जहां पर यूक्रेन का पड़ोसी देश है पॉलेंड की मैडम क्यूरी पॉ ग्यांत के छेत्र में और जैक्स के चेत्र में और 1911 में चेत्र की मैंलेंण हो ते मेंटम क्यूरी ने काई कि खुज की थी मेयडम क्यूरी ने है है ना, तो ग्यानपीट प्रुषकार 1965 में शुरू होता है, कौन्ची परस में शुरू हा था, 1965 में ग्यानपीट प्रुषकार शुरू हा था, नोट कर ले ना 1976 में आसा देवी को 1976 में दिया गया था ठीक है और 65 में जी संकर कुरुप को दिया गया था ये नोबल बुसॉई जान पेड प्रुसकार आगे बात करते हैं फिलिपेंस फिलिपेंस के पूरु राष्टपती रहे मैकसे से आप जानते ही मैकसे से के नाम से प्रुसकार दिया जाता है रहमन मैकसे से प्रुसकार की स्थापना का हुई थी 1957 से दिया जा रहा है और इस्थापना किसने करी रॉक फेलर ब्रदर्स फंड ने स्थापित किया था इसे किस ठीक है ये वाला प्रुषकार सबसे पहले 1958 में आचार ने बिनोवा भावे जी को प्राप्त हुआ था बारत की तरब से पहले बारती ये बेखती जिनको रेमन मेकसे से प्रुषकार मिला आचार ने बिनोवा भावे बड़्स 1958 में ये प्रुषकार मिला था ठीक है आगे बात करते हैं कलम प्रशकार 1951 में स्थाफित हुआ कब इसथाफित हुआ था और सब्सकार की गय सब्सक्राइब यूनेसको के दोरा स्टाडिंग करें गिये थे बिजू पटनाएकी यहाद में य। कौनसे चित्र में दिया जाता है यहा बिज्जान के चित्र में दिया जाता है यह भी लिख लेवन्हें य। 1951 में युनेस्को के द्वारा इस्थाफित किया गया बिग्यान के छेत्र में दिया जाता है ये परुस्का कौनसा कलिंग वाला अगला मुद्धा है अगला पॉंट है संगीत के छेत्र में भारत रत्न दिया जा चुका कितने लोगों को तो कुछ नाम लिखें मैंने इस्पेसल ये जुड़े रहें संगीत से अभारे देश में जुड़े रहें हैं तो इन सभी को भारत रत्न अभी तक दिया जा चुका है एक अधर नाम और बताएंगे आपको सबसे पहले संगीत के छित्र में MS सुँवाल अचपा दिया गया उनके बाद पंडित रवी संकर सितार बादक 1999 में दिया गया लता मंगे सकरजी को दिया गया 2001 में दिया गया बिसमिल् Zhao khan सहेनाई बादक हैं 2000 1 में दिया गया पंडित बीमसे जोसी को तबला बादक हैं मेरे ख्याल से 2008 में दिया गया तो इन सभी लोगों को कौन से चित्र में मिला है संगीत के चित्र में अभी तक दिया जा चुका है कौन सा परश्कार आपका भारत रत्न की में बात कर रहा हूँ ठीक है अगला पॉइंट है राजा रभी बर्मा ये बहुत प्रसेद राजा थे राजा रभी के लिए चित्र बनाए थे तो उन्हीं के लिए जे दच्छन बारत में भौत प्रसिद राजा थे कई वार प्रश्ण पूछा जा चुका है राजा रवी वर्मा के त्रावड कोर के थे ठीक है नोट कर लेना विश्वकी पहली पी-म पहली महिला प्रदानमंत्री बिश्वकी टो बन्डारद नाय के वनीं थी 1969 में कौन से दरेश की प्रदानमंत्री चुनी गई क्या है का प्रदानमंतरी पहली किसी महिला को कहीं प्रदानमंत्री बनाया गया था वो तो उसके बाद Bharrat में 1966 में इंत्रागांधी उसके बाद मार्गेट घेचर वनी इंग्लेंड में 1989 में उसके बाद पाकिस्तान का नमर आता है वेलेजीर बटो बनी तो ऐसे करके ये तीन-चार महिला हैं जो दुनिया में अलग-लग वर्सों में प्रदान मंत्री का इन्होंने बद समहला अपने अपने देशों में ठीक है लेकिन पहली महिला प्रदान मंत्री स्री मावो पतू वक्ता है तूरा आप और नम अधा कि अच्छा व्यक्ति पर्क शील व्यक्ति देने वाला वाद बिवाद करने वाले व्यक्ति भारत में किसको का गया ऑ गोपाल कृष्ण गोखले को बजेट बगएरा पर ज्यादा डिवेट किया करते कि अस समय सासें हैज़ा बार क किस नाम से जाना जाता है परल सिटी के नाम से जाना जाता है हैदराबाद को यह नोट कर ले ना हैदराबाद को परल सिटी परल से मतलब है हीरे और मोतियों का वैस्ट वे केंद्र है 200 के लेविल पर अगर बात करें तो हीरे और मोतियों का वैस्ट्रिक केंद्र रहा है हैदराबाद जो कि गोलकुंडा की खान भी कहां पे इसकत है गोलकुंडा हैदराबाद के अंतरकत यहां से कोई नूर का हीरा निकाला गया इस कारण इस वज़े से पर Да क्ररेशक के रूप में हैदराबाद् प्रचलेत या प्रसर्द अमारे दश्वर भारत में रहा है वैसे भारत में इस समय हीरे का जो बैस्वेक केंद्र है वो कॉनसा है सूरत है इस समय कॉनसा है मैं कालए दानती तो ना विच रही है जिए हमारे स्टूडियो के जो मेंबर है सर्दी लगती है वही सभी को सर्दी लगती है तो ताप नहीं गए थे कह रहे थे का गुर्य जी दानती विच रहे है तो कोई बात नहीं है एक सर्दी से बचे लगती है और किल्छा स्याधा सेयर करते रहिए क्या करेंगे खीलाइक करने में रड़ सेयर ला prima लाल comments की किताब होती है हिंदी में बात करें तो इसे एक संगठन है जिसका मख्याल है सुड़्जे लेंड के गलेंड सहर में इस्तित है ठीक है आई-उ-CN करके एक संगठन है यह संगठन इस फुस्तक को जारी करता है और इस फुस्तक में जो बिलुप्त प्राय प्रजातियां है जीवजंतू हों की जो खतम होने के कागरपए है विस्यवरबण उनको इसमें द्रजू किया जाता है जो बिल्कुल जैसे किसी प्रजाति क्या लिखातन नजीवों को इसमें दिर्ज किया जाता ना संगठन जीवैं यह यह बनुप्त प्राय प्रजातियों को कौन सी जो ब्लॉप्त हो चुकी है कौन सी किताम में रेड डाटा वोक में अगले बात करें राष्टपती वबन जो दिल्ली में हमारा राष्टपती वबन का डिजान किस ने बनाया था एडविन लुटियंस ने बनाया था एडविन लुटियंस ने के अंघ्रेज था इसी निन राष्टपती भाभन कर डेजान तयार किया था झाल ऊकर और 1911 ऐसे बात करें तो राष्टपती भाभन को वन्ने में मेरे सब से 17 साल लगे तो 11ào में रुस्टारस की पाऑडों को और पाडियों को काट करके राष्टपती ववन दिल्ली में बनाए गया जिसे राइसीना हिल्स के नाम से दिल्ली में जाना जाता है ठीक है यह नोट कर लेना पहले इसी राष्टपती ववन में वाइसरायर आ करता था लेकिन देश की आजादी के बाद बारत के राष्टपती का नेवासियस्थान हो गया ठीक है ये पॉइंट नोट कर लेना आगे बात करते हैं खाद एवं क्रसी संग्ठन जे बिस्वर का है खाद एवं क्रसी संग्ठन का मुख्याले का आप है इटली की राजदानी रोम में इटली की राजदानी रोम में इस देता है है ना खाद एवं क्रशी संग्ठन का मुख्याल है आगी बात करते ही जा हिंदी का पॉइंट है रामधारी सीग दिनकर की रचना है बहुत फेमस और वसी रामधारी सीग दिनकर की बहुत प्रसिद क्रती है रचना है और वसी इसी के लिए इनको 1922 में ग्यानपीट प्रसकार मिला था यह कि अपने दोस्तों के साथ कोई शुलक है कोई चार्ज आपको देना नहीं है सिर्फ पैन कॉंप्य उठाने और लगातार आपको नोट्स बनाने हैं और चीजों को बार-बार याद करना है बार-बार लिखोगे याद करोगे तो जीस की सारी चीजें आपको याद होंगी लग आपके लिए शुब लेंसे सब्सक्राइबर से लेगी तब पूरी इमांदारी से पूरी पार्डे सार बाहननत करती रहेंगे अगरी क्लास में फिर मेंगे क्लास को सेर कर चते नमस्कार सावी प्रादे रादे रादे